तो तक्नीक चुकि ये तक्नीक व्यक्ति परक यानि सब्जेक्टिव टेक्नॉलोजी है जिन तक्नीकों का आप अभी इस्तिमाल कर रहे हैं वो बाहरी तक्नीके हैं अब मैं एक सब्जेक्टिव टेक्नॉलोजी के बारे में बात कर रहा हूँ यह आपके बारे में है यहां आप ही वो सॉफ्ट्वेर हैं जिसे आप चलाने की कोशिश कर रहे हैं मूल रूप से अगर आप खुद को देखें तो फिलहाल आप उस सॉफ्ट्वेर के अनुसार काम कर रहे हैं जो आप खुद बन गए हैं आप कैसे परिवार में पैदा हुए कैसे माता-पिता कैसा स्कूल कैसे दोस्त कैसा वातावरण कैसा धर्म कैसा समाज इस समय आप वैसे ही व्यक्ती हैं है ना तो यह सॉफ्ट्वेर आपके अंदर उट-पटांग तरीके से हर उस आदमी ने लिखा जिसके आप संपर्क में आए इसे ट्रेंड प्रोफेशनल ने नहीं लिखा हर वो इनसान जो आप से मिला उसने इसमें कुछ डाल दिया आप जहां भी गए किसी ने आपके सर में कुछ भर दिया आपके पास कोई चोईस नहीं थी तो फिलहाल जिस तरह से आप सोचते हैं, महसूस करते हैं समझते हैं और अपने जीवन में कोई काम करते हैं वो आपके सॉफ्ट्वेर के अनुसार है है ना? आपको समझना होगा कि आप जिस तरह अपने शरीर को हिलाते हैं वो भी आपके software के अनुसार है इसकी पकड़ इतनी गहरी है अगर कोई ऐसा व्यक्ति जिसे आप अच्छे से जानते हों आपका करीबी परिचित वो एक मील दूर चल रहा है आप उसका चैरा नहीं देख सकते लेकिन सिर्फ उसके हिलने के तरीके से आप जानते हैं कि वो ये व्यक्ति है है ना? क्योंकि उसके शरीर के हिलने का तरीका वो सिर्फ वैसे हिलाता है जैसे उसका software लिखा गया है लेकिन ये software अच्छेतन आवस्था में लिखा गया था अब अगर हम थोड़ी आजादी चाहते हैं अगर हम थोड़ा रूपांतरंड चाहते हैं तो हमें आपके और आपके software के बीच थोड़ी दूरी पैदा करनी होगी अगर आपने गहरी पैचान बना लिए तो आप उसी में खो गए हैं और वही बन गए हैं अब आपको थोड़ी दूरी पैदा करनी है आपने बुध शब्द के बारे में सुनाए? अगर मैं बुध कहता हूँ, तो शायद आप हमेशा गौतम बुध के बारे में ही सोचते हैं गौतम अकेले बुध नहीं है, ये उनका नाम नहीं है वो बुद्ध बन गए थे ऐसे हजारों बुद्ध हो चुके हैं और आज भी हैं बुद्ध का अर्थ है बुद्ध का अर्थ है बुद्धी यानि इंटिलेक्ट धा का अर्थ है दादा वो जो उपर हो जो अपनी बुद्धी से उपर है वो बुध्ध है एक बार जब आप अपनी बौधिक प्रक्रिया से उपर उड़ जाते हैं तो आपके जीवन में दुख समाप्त हो जाते हैं क्योंकि सारे दुख आपके logical mind में पैदा होते हैं जब आप अपनी बुद्धी में फशे होते हैं तो आप लगातार दुखी रहने वाले इंसान होते हैं। आपको जहां भी डाला जाए, आप खुद ही दुख पैदा करने का तरीका ढून लेते हैं। आपके डर, चिंताएं, टेंशन, स्ट्रेस। देखे जरा, लोग किसी भी चीज को लेकर दुखी हो सकते हैं। हाँ, है कि नहीं? लोग दुनिया में किसी भी चीज को लेकर दुखी हो सकते हैं। देखे जरा, अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं, तो उसका दुख, अगर पढ़ लिख लें, तो दुख, अगर आपको नौकरी नहीं मिलती, तो दुख, अगर नौकरी मिल जाए, तो दुख अगर आपके शादी नहीं होई, तो दुख शादी हो जाए, तो दुख अगर बच्चे नहों, तो दुख बच्चे हो जाए, तो दुख है न? लोग दुखी हो सकते हैं लगभग हर चीज के कारण बुद्धी का यही स्वभाव है जब आप बुद्धी में फसे होते हैं तो जीवन ऐसा ही होता है अगर आप बुद्धी से नीचे हैं तो आपको इतना दुख नहीं होगा जानवरों को उतना दुख नहीं होता जितना आपको होता है अगर बाहरी चीजों की व्यवस्था हो जाए तो वो ठीक ठाक रहते हैं उन्हें उतना दुख नहीं होता जितना इंसान महसूस करते हैं, है न? तो अगर आप बुद्धी से नीचे आ जाएं तो आप ज्यादा दुखी नहीं होंगे जैसा कि आपने सवाल किया अगर आप बुद्धी से उपर हैं, तो आप बुद्ध हैं अगर आप बुद्धी से नीचे हैं, तो शायद हम आपको बुद्ध हो कह सकते हैं अगर आप बुद्धी में फसे हैं, तो लगातार दुख तो दुखों से बचने के लिए लोग बुद्धी से नीचे जाने के कई तरीके इजात कर रहे हैं बहुत ज़्यादा खाना शराब शारिरिक सुखों में बहुत ज़्यादा समय बिताना ये सभी वो तरीके हैं जिनसे आप अपनी बुद्धी की यातना से कुछ देर बचने की कोशिश कर रहे हैं आप शाराप पीते हैं और कुछ घंटों के लिए आप अच्छा मैसूस करते हैं पर फिर जीवन अधिक जोर शोर के साथ आपको दबोच लेता है ये आपको जाने नहीं देगा अब ये जीव जो बुद्धी से नीचे था किसी तरह बुद्धी तक पहुँच गया है इससे बाहर निकलने का एक ही रास्ता है बुद्धी से परे अपना विकास करना तो योग का मूल सिध्धान्त और तकनीक यही है कि इससे परे कैसे जाएं तो इसे अभी कैसे करें भीतरी तकनीकों को ऐसे वातावरण में नहीं सीखा जा सकता जहां कमिट्मेंट न हो आपको एक कमिट्मेंट से भरे फोकस्ट वातावरण की जरूरत होगी वरना ये आपकी पकड़ में नहीं आएगा ये कोई शिक्षा नहीं है देखे, अगर आप एक Chemistry Lab में जाते हैं, अब दो Chemicals लेते हैं, अगर आप उन्हें मिलाते हैं, तो कुछ होता है. लेकिन अगर आप उन्हें मिलाने के लिए तयार नहीं हैं, अगर आप यहां बैटकर बस सोचते रहेंगे कि इससे क्या होगा, उससे क्या होगा, आप बस सभी गलत निश्कर्शों पर पहुँचेंगे. जब तक आप मिलाते नहीं, हो सकता है, यह आपके चहरे पर फट जाए. लेकिन जब तक आप मिलाते नहीं, आपको इसके बारे में पता नहीं चलेगा. लेकिन अब आप ही chemical हैं, आप ही chemist हैं और आप ही experiment है सब कुछ आप हैं, अब आपको एक अलग तरह की laboratory की ज़रूरत है वरना ये काम नहीं करेगा अगर ये बाहरी होता, तो हम सिर्फ एक किताब लिखकर आपको दे सकते थे लेकिन चूकि ये भीतरी है, हमें आपको step by step ले जाना होगा क्योंकि ये बोध और अनुभव का एक पूरी तरह से अलग आयाम है लेकिन क्या ये मेरे लिए संभव है? ये हर इंसान के लिए संभव है अंदरूनी तोर पर हम सभी समान रूप से सक्षम हैं हम अलग अलग तरीकों से सक्षम नहीं है हम सभी में खुश होने की ख्षमता है, है ना? अगर आप एक पल के लिए भी खुश रहे हैं यानि आप में खुश होने की ख्षमता है, है ना? बात सिर्व ये है कि आप वहाँ टिक नहीं पाते यही असली मुद्दा है इस ग्रह पर ऐसा कोई इंसान नहीं है जो कभी भी खुश नहीं रहा हर इंसान कभी न कभी खुश रहा है यानि कि उसके पास खुश होने की क्षमता है बस वो वहाँ टिक नहीं पाता इसलिए उसे इस टेकनोलोजी की जरूरत है कि वो अपने भीतर के माहौल को कैसे बरकरार रख सके यह संभव है